मानव जनन, भ्रूण का विकास। निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। यह माता पिता की आनुवांशिक सूचनाओं का वहन करता है। यह एक कोशिक युग्मनज लगातार विभाजित होता है और एक भ्रूण के रूप में विकसित होता है। भ्रूण की विकसित अवस्था को गर्भ कहते हैं। मनुष्य में गर्भावस्था निषेचन के आठ हफ़्ते बाद शुरू होती है, जब प्रमुख संरचनाएँ और अंगों का निर्माण हो चुका होता है। जरायुज एवं अंड प्रजक जंतु। निषेचन के समान भ्रूण का विकास भी माता पिता के शरीर के बाहर या अंदर हो सकता है। इसी के अनुसार उन्हें जरायुज और अंड प्रजक के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। जरायुज जंतु वो जंतु होते हैं जिनमें भ्रूण एक अंडे से नहीं, बल्कि पूरी तरह से माँ के भीतर विकसित होता है। जरायुज शिशु स्वतंत्र रूप से जीते हैं और उन्हें जन्म से ही बाहरी आहार की ज़रूरत होती है। लगभग सभी स्तनपायियों, बहुत से सरीसृपों और कुछ मछलियों में जनन की यह विधि है। अंड प्रजक जंतु अंडे देते हैं। इसका अर्थ हुआ कि माँ के भीतर भ्रूण का मामूली या कोई विकास नहीं होता है। यह कई जंतुओं, पक्षियों, उभयचरों, ज़्यादातर कीटों, बहुत से सरीसृपों और मछलियों की जनन विधि है।